Whatyoulearnwithoutbooksiscalledlife. ज़िंदगी क्या है जो किताबें पढ़कर कभी नहीं सीखी जा सकती। ज़िंदगी जी कर ही पता चलता है कि ज़िंदगी क्या होती है। हम बच्चे को स्कूल भेजते हैं, वह बहुत सारे सब्जेक्ट्स होते हैं, बहुत सारी किताबें होती हैं पढ़ने के लिए, और हम सोचते हैं कि इससे इसकी ज़िंदगी बन जाएगी। उससे ज़िंदगी नहीं बनती, उससे करियर बनता है, और यूँ कहें करियर का एक पार्ट बनता है, बहुत बड़ा नहीं, क्योंकि करियर तो बहुत बड़ी चीज़ है, क्योंकि मोस्टली लोग सिर्फ एक छोटी सी जॉब तक पहुँच पाते हैं। वो कभी ये नहीं जान पाते कि बहुत ज़्यादा पढ़ाई करके बहुत ज़्यादा कमाने की ज़रूरत नहीं होती है। सिर्फ सोच को बड़ा करने से आप कुछ भी कमा सकते हैं, कितना भी कमा सकते हैं। अगर आप बिल गेट्स की बात करें और अगर आप अंबानी की बात करें या बहुत अच्छे अच्छे लोग, आइंस्टाइन की बात करें, एडिसन की बात करें, न्यूटन की बात करें, उनकी स्टडीज़ कितनी है? कुछ भी नहीं है। उनको स्कूल से बाहर कर दिया गया था, बहुत पढ़े लिखे नहीं थे, लेकिन कब कहाँ उनके अंदर एक दृढ़ इच्छा पैदा हो गई कि कुछ करना है। ये कुछ करने की जो इच्छा है, ये ज़िंदगी में इंसान को आगे बढ़ाती है, ये ज़िंदगी में आपके सपने पूरे कराती है। ज़्यादा पढ़ाई लिखाई किसी को अमीर नहीं बनाती, आपके सपने, आपकी दृढ़ इच्छा आपको अमीर बनाती है, आपकी अमीरों वाली सोच आपको अमीर बनाती है, और अमीरों वाली सोच भी अमीरों जैसी बनाई जाती है, वो नहीं होती है किसी की भी। अगर स्टार्टअप की बात करें तो आप बिल गेट्स को देखिए, जेफ बेजोस को देखिए, किसी को भी देखिए, आपको वो पता चलेगा कि वो कॉमन मैन थे, ऑर्डिनरी थे, उनकी सोच बहुत बड़ी नहीं थी, लेकिन जिस पल उनके मन में बहुत बड़ी इच्छा पैदा हो गई, उनकी सोच बदलनी शुरू हो गई। उन्होंने सोचना शुरू किया कि जिस चीज़ को वो शिद्दत से चाहते थे उसको पूरा कैसे कर सकते हैं। जब इस राह पे वो निकलते हैं, इस काम में वो लग जाते हैं, तो उनको ऐसी ऐसी चीज़ें मिलने लगती हैं जो उनके सपनों की तरफ उनको धकेलने लगती हैं। तो यही तो है ज़िंदगी, जो किताबों से नहीं सीखी थी उन्होंने, ज़िंदगी ही उनको सिखा रही थी। आपकी इच्छाएं क्या हैं, आप कैसा सोचते हैं, वही लेवल आपका होगा। तो आज अगर आप अपना लेवल उठाना चाहते हैं और आप ज़िंदगी जीना चाहते हैं तो पढ़ाई के भरोसे मत बैठिए। पढ़ाई में बेसिक एजुकेशन बहुत है जो पाँचवीं तक आपने पढ़ लिया होता है, फिफ्थ क्लास तक। सिंपल कैलकुलेशन, रीडिंग, इंग्लिश और हिंदी की जो भी लैंग्वेज आपको चाहिए, अपने आप को एक्सप्रेस करना, इतनी सी क्वालिफिकेशंस बहुत हैं। इसके बाद जो आपको अमीर बनने के लिए, आगे बढ़ने के लिए चाहिए और ज़िंदगी जीने के लिए चाहिए, वो है सपने, जो हम शायद देखना अपराध समझते हैं। और कभी किसी के आगे बात कर दें सपनों की तो लोग तो मजाक बनाने लगते हैं। किसकी वैल्यू है? डॉक्टर, इंजीनियर, सीए, इन सब की वैल्यू करते हैं, लेकिन छोटे लोग छोटी चीज़ की वैल्यू करते हैं। बड़े लोगों को पता होता है कि क्या चीज़ बड़ा हमें बनाएगी। अपने मोदी जी को ही देखिए, कितना पढ़े हैं, पीएचडी तो कर ली है उन्होंने, नहीं, कुछ भी नहीं पढ़े हैं और कहाँ बैठे हैं, किस पोस्ट पे बैठे हैं, सोचिए कैसे पहुँच गए वो यहाँ तक। पढ़ाई ने पहुँचा दिया? नहीं। अप्रोच ने पहुँचा दिया? बिल्कुल नहीं। पहली चीज़ जो उनके मन में आई होगी इच्छा आगे बढ़ने की, और वो इच्छा इतनी दृढ़ होती चली गई। उसके बाद अब इस ज़िंदगी में ऐसा क्या करना है, कैसे उस चीज़ तक मुझे पहुंचना है, अपने सपने को पूरा करना है, ज़िंदगी आपको सिखाती जाएगी जब आप भरोसा करना शुरू करेंगे और उन कोर्स वाली किताबों को थोड़ा साइड रखेंगे। साइड रखने का ये मतलब नहीं कि आपको पढ़ना नहीं है, मतलब उन पे निर्भरता को ख़त्म करेंगे और ऐसी किताबों को पढ़ना शुरू करेंगे जो ज़िंदगी में आगे बढ़ाएंगी। मीन्स सेल्फ हेल्प Books, आपकी personality को डेवलप करने की Books, आपको अच्छे वर्ड्स देने की बुक कि आप कैसे अपनी सोच को अच्छा कर सकते हैं, कैसे अपने माइंड की पावर्स को समझ सकते हैं। जब इन चीज़ों पे आप काम करना शुरू करते हैं तो आप अपने सपनों तक पहुंचने लगते हैं और सही महीने में यही ज़िंदगी को जीना भी होता है। ज़िंदगी में जो चुनौतियाँ आ रही हैं, जो समस्याएं आ रही हैं, कब सिखाया जाता है स्कूल में उनका सामना करना? मान लीजिए आप अभी खुश हैं, अचानक से एक्सीडेंट की न्यूज़ आ जाए किसी रिलेटिव की, आपको कैसे रिएक्ट करना है, क्या ये स्कूल में सिखाया जाता है? नहीं, ये आपको ज़िंदगी सिखाएगी। वो ज़िंदगी क्या है? जो एक्सपीरियंसेस आप ऑन the way gain कर रहे हैं, जैसे लोगों के साथ आप रह रहे हैं, वो लोग कैसे रिएक्ट करते हैं, आप भी उन्हीं की तरह रिएक्ट करेंगे। इसीलिए अपनी संगति को अच्छा कीजिए और ज़िंदगी खुद ब खुद बहुत अच्छी होती चली जाएगी। Thank you so much.